नमस्कार, मैं हूँ पवन त्यागी। कर्नाटक में Congress के शपथ ग्रहण समारोह में, जो सरकार का शपथ ग्रहण समारोह हुआ था, उसमें पहले की तरह आदतन सारा विपक्ष इकट्ठा हुआ था और विपक्षी नेताओं ने इकट्ठे होकर पहले की तरह हाथ उठाकर फोटो खिंचवाई थी। ये भी कोई नई बात नहीं है। और एक बार दिखाने की कोशिश की कि देखिए Congress के साथ ये विपक्षी दल सारे मजबूती से खड़े हैं और 2024 के चुनाव में Modi का मुकाबला करने के लिए विपक्षी एकता तैयार है। लेकिन इस तैयारी की पूर्व कांग्रेसी नेता रहे और जाने माने वकील सुप्रीम कोर्ट के जो हैं Kapil Sibal, उन्होंने एक ट्वीट करके हवा निकाल दी और उन्होंने ये कहा कि जो शपथ ग्रहण समारोह में कर्नाटक में एकता दिखाई दी, मंच पर खड़े होकर भीड़ दिखाने से कुछ नहीं होगा, जमीन पर अभी काफी कुछ करने की आवश्यकता है। 2024 के चुनाव को यदि विपक्ष को लड़ना है तो एक उनके पास एजेंडा हो जो कॉमन एजेंडा हो। अब ये Kapil Sibal ने कहा है, आपको बता दें कि Congress के सीनियर लीडर हैं और ये उन्होंने जो बयान दिया है कि फोटो खिंचवाने से कुछ नहीं होगा, भीड़ इकट्ठी करके दिखाने से कुछ नहीं होगा, जमीन पर उतरकर कुछ करना होगा। 2024 में Modi से मुकाबला करने के लिए यह विपक्ष की एकता जो बनाने की कवायद Congress कर रही है, हालाँकि उसकी हवा इस शपथ ग्रहण समारोह में ही निकल गई, क्योंकि बहुत सारे विपक्ष के ऐसे नेता थे जो Congress के बुलावे पर वहाँ गए ही नहीं, जिसमें कि mamata banerjee, उनको उम्मीद थी कि वो ही प्रधानमंत्री फेस बनेंगी, तो उनको लगा कि Congress के पीछे वो क्यों खड़ी हो। और Congress को लेकर जो बयानबाजी पिछले दिनों उन्होंने की है, उन्होंने कहा था कि हमने आपको सपोर्ट किया, आप हमें सपोर्ट करो, उस पर Congress ने यह कहकर साफ कर दिया कि हम आपके पीछे आने नहीं, आप अलग लड़ो, हम अलग लड़ेंगे। इसी तरह हमने देखा akhilesh yadav उसमें नहीं गए कि उन्होंने देख ही लिया है कि Rahul Gandhi का साथ लेने का मतलब क्या होता है, akhilesh yadav का ही नुकसान वो करके गए। इसी तरह केजरीवाल उसमें नहीं गए, केजरीवाल को पता है कि प्रधानमंत्री फेस मैं अभी तक तैयारी कर रहा था, ये Rahul Gandhi के पीछे खड़े होने का मतलब क्या है। और इसी तरह से आपको बता दूँ, बड़ी पार्टी और बड़ा एक जो हमारे देश में एकजुटता का परिचय देते हुए जो वोटर है वो है बसपा का, तो बसपा की बहन mayawati नहीं गई। इसी तरह आपको बता दें ओडिशा के नवीन पटनायक इसमें नहीं गए, तेलंगाना के प्रमुख बीआरएस के प्रमुख जो हैं चंद्रशेखर राव वो नहीं गए, आंध्र प्रदेश के वाईएसआर, वाईएसआरसीपी के प्रमुख जो हैं जगनमोहन रेड्डी वो भी इसमें नहीं थे, केरल के पिनरई विजय नहीं थे। और ये जो नेता नहीं गए, उसका कारण है कि दो गुट बने हुए दिखाई दे रहे हैं। एक गुट वो है जो Rahul Gandhi, Congress, वो एकता दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें शरद पवार हैं, बाकी और नेता जो खड़े हुए दिखाई दिए आपको, वो दिखाई दिए। लेकिन एक तरफ एक गुट है जो arvind kejriwal वो अपने लिए तैयार कर रहे हैं। तो arvind kejriwal अपने तरह के नेताओं से मिलते हैं, मुलाकात करते हैं और उनको बताने की कोशिश कर रहे हैं। और ओपनली उनके नेता तो बोल भी चुके हैं कि देश का प्रधानमंत्री पढ़ा लिखा होना चाहिए। और जब वो एक एमए पढ़े लिखे Narendra Modi को अनपढ़ कहकर पुकार रहे हैं कि साहब अनपढ़ राजा, अनपढ़ राजा, तो इसका मतलब यह है विपक्ष के जितने नेता हैं उनकी डिग्री अगर एमए तक की है तो केजरीवाल की नजर में वो तो अनपढ़ हैं। तो इसका मतलब यह है कि अगर पढ़े लिखों की कैटेगरी में आना है तो आपके पास इंजीनियरिंग की, आईआईटी की डिग्री होनी चाहिए। केजरीवाल जी ये विपक्ष के नेताओं को बताने की कोशिश कर रहे हैं और इसलिए आपको बता दें कि वो nitish kumar से मिलते हैं, तो nitish kumar तो पहले ही पिछलग्गू हो गए हैं, मान ही उन्होंने लिया है, वो तो Rahul Gandhi को भी नेता मान रहे हैं और Rahul Gandhi सोनिया गांधी के सामने नतमस्तक हो रहे थे। केजरीवाल uddhav ठाकरे से मिलते हैं। uddhav ठाकरे आज महाराष्ट्र में क्या स्थिति है कि ना उनके पास पार्टी का निशान बचा, ना पार्टी का नाम बचा, और अब उनके पास जो शिवसेना का काडर वोटर है वो भी नहीं बचा। तो कुल मिलाकर के केजरीवाल एक गुट अपना अलग तैयार कर रहे हैं, ऐसा गुट जो केजरीवाल को प्रधानमंत्री का चेहरा मानकर उनके पीछे खड़ा हो जाए। दूसरी तरफ Rahul Gandhi है, वो ये सोचते हैं कि कर्नाटक का चुनाव क्या जीत लिया, वो एक बड़े नेता हो गए और अब वो Modi को मुकाबला कर सकते हैं। हालांकि कुछ लोग, अ, जो Rahul Gandhi को कोई पप्पू कहता है, कोई कुछ कहता है, मजाक उड़ाता है, मैं इससे सहमत नहीं हूं। मैं ये कहता हूं कि देखिए, मैं पहले से कह रहा हूं कि Rahul Gandhi को जो मजाक बनाते हैं और ये सोच रहे हैं कि वो तो मस्खरा टाइप बातें करते हैं हंसी मजाक में, नहीं, बहुत गंभीर आदमी है। ऊपर से दिखाने को जानबूझ के वो ऐसा काम करते हैं जिससे कि आप उनको ऐसा ही समझें कि उनको तो कोई समझ ही नहीं है, उनको तो भाषण देने की समझ नहीं है। आप कभी उनका कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी का भाषण देखिए, आप उनके ट्वीट्स देखिए, विदेश की धरती पर चलाया गया एजेंडा अगर आप देखेंगे, और आप Congress के जो मुख्यमंत्री हैं उनके द्वारा जो Rahul Gandhi का एजेंडा चलाया जा रहा है उसको देखेंगे तो आपको स्पष्ट दिखाई देगा कि ये एक सूत्रीय कार्यक्रम पे चल रहे हैं और वो कार्यक्रम है कि भारत आगे तरक्की ना कर जाए, हिंदू हिंदुत्व सनातन आगे ना बढ़ जाए। जहां जहां प्रहार कर सकते हैं वहां वहां ये कांग्रेसी इस पर प्रहार कर रहे हैं। इसी तरह आप देखिए कैसा मजाक उड़ाते हैं कि ये जनेऊ धारण कर लेंगे, तिलक लगा देंगे, त्रिपुंड लगा देंगे, सारा नाटक करेंगे वोट लेने के लिए, लेकिन जब सत्ता में आ जाएंगे उसके बाद पलट जाते हैं।
अभी कर्नाटक की अगर बात करें, जिस पर Kapil Sibal ने ट्वीट किया है और निशाना साधा है, उसके पीछे का कारण है कि आप सत्ता में आ जाते हैं, सरकार बना लेते हैं, उसके लिए जनता को मूर्ख बना देते हैं। ये केजरीवाल का एजेंडा इन्होंने सीख लिया है। अभी तक केजरीवाल Congress को ही फॉलो कर रहे थे। भाई देश की आजादी के बाद से जिस तरह से इस देश से गरीबी मिटाओ का नारा Congress ने हर चुनाव के पहले दिया, हम सत्ता में आएंगे तो गरीबी मिटाएंगे, इंदिरा गांधी के टाइम से सुनते आ रहे थे। 80 का दशक ये हमने अपने बचपन में सुना है खूब नारा, गरीबी हटाओ Congress को लाओ। Congress आई भी, लेकिन क्या गरीबी मिटी? आज Rahul Gandhi खड़े होकर कहते हैं देश का किसान आत्महत्या कर रहा है। अब तो नहीं कर रहा, 14 के बाद से कोई खबर आपने नहीं सुनी होगी, क्योंकि 14 के बाद से जो योजनाएं लागू की गई हैं, जो किसानों के हित के काम किए गए हैं, वो अब वो नहीं है जो Congress के टाइम में थे। लेकिन आप उसके पहले के भाषणों को सुनिए, देश के कई हिस्सों में, कई राज्यों में खबरें आती थी, भूख के कारण फला आदमी मर गया, वहां किसानों ने आत्महत्या कर ली। तो ये एजेंडे में इनके रहता था कि Congress लाओ गरीबी हटाओ। लोग सोचते थे Congress आएगी तो गरीबी हट जाएगी, Congress को वोट दे देते थे, Congress सत्ता में आ जाती थी तो गरीबी हटी। 65 साल में Congress ने गरीबी नहीं हटाई, कोशिश भी नहीं की। इसी तरह एससी, एसटी, ओबीसी, इनको हम आरक्षण देंगे। आरक्षण की घोषणा हुई, आरक्षण लागू किया गया, लेकिन लाभ कितनों को मिला? क्या देश के दलित, ओबीसी, एसटी, ये जो झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले गरीब लोग, उनका उद्धार हो पाया? उनके बच्चे सब ग्रेजुएट हो गए, उनको सबको नौकरी लग गई। भाई आपने आरक्षण रखा था, 50% तक आपने आरक्षण ले आए, तो सबके दलितों के बच्चे तो नौकरी पा जाने चाहिए थे। लेकिन बड़ी साजिश के तहत केवल घोषणा की, दिया नहीं। भाई अधिकारी को आदेश कर दो कि आप वैकेंसी निकालो ही मत। कौन पता करता था? आरटीआई तो पिछले कुछ दिनों से लगने लगी, और इस आरटीआई में भी कौन Congress की शासनों में आरटीआई लगाता है? BJP वाले तो इतने एक्टिव है नहीं कि जहां Congress की सरकारें चल रही है वो आरटीआई लगा के पूछें कि आपके शासनकाल में कितने एससी, एसटी, ओबीसी को आपने नौकरी दी। पूछें जरा कोई कि 2014 के पहले ये Congress की सरकारों में कितने युवाओं को जो एससी थे, दलित थे, एसटी थे, ओबीसी थे, मुस्लिम थे, उसको नौकरी दी गई। पता करें जरा BJP. तो BJP इस काम में कमजोर है, नैरेटिव बिल्ड नहीं कर पाती। तो Congress कितनी शातिर है कि वो जरूर इस काम में कर लेती है। अब नैरेटिव बिल्ड करते हैं, लोगों का वोट लेते हैं, उसके बाद वादे किए हुए भूल जाते हैं। Rahul Gandhi का वादा जो उन्होंने राजस्थान में किया था और 10 तक गिनती गिन रहे थे, गंगा जल का हाथ में लेकर के कसम खा रहे थे नेता कि 10 तक गिनती गिनेंगे, 10 दिन में किसानों का कर्जा माफ। जब सरकार आ गई तो क्या कह रहे हैं, सबका थोड़ा ही कहा था हमने, उनका कहा था जो जरूरतमंद है। अब जरूरतमंद कैसे पता लगाओगे? बस कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को दे दो, जो कांग्रेस का इनका ब्लॉक का अध्यक्ष कह देगा उत-, उतनों का कर दो। भ्रष्टाचार कर घेरा, उनके ही सरकार के मंत्री तक सवाल उठा रहे हैं राजस्थान की सरकार पर। अभी हाल ही में जिसको लेकर खुश हो रही है कांग्रेस, कर्नाटक में जैसे ही सत्ता में आए 5 गारंटी दे रहे हैं कि महिलाओं को बस फ्री, महिला घर की मुखिया महिला को 2000 रुपया हर महीना, ग्रेजुएट्स को 3000, डिप्लोमा को 2000, हर एक युवाओं को देंगे। अभी सरकार के शपथ ग्रहण होते ही जब siddaramaiah जी से पत्रकारों ने पूछा कि भाई इसके लिए 50,000 करोड़ रुपया ये साल में आपको जुटाना पड़ेगा, कहां से आएगा, तो क्या बोल रहे हैं, वो ग्रेजुएट को सबको थोड़ा ही देंगे, उनको देंगे जो पिछले साल में ग्रेजुएशन किए हैं। अब हो गया काम। जो लोग ये सोच रहे होंगे कि हम तो ग्रेजुएट हैं, नौकरी है नहीं, बेरोजगारी का प्रमाण पत्र लगाएंगे, अपनी डिटेल देंगे बैंक की और हमें 3000 रुपया महीना मिलना शुरू हो जाएगा, उस पर कह दिया कि भाई ये तो सबको तो मिलेगा नहीं, ये तो इस साल जो बने हैं, सोचिए अब वो इस साल भी जो बने हैं उसमें देंगे, अभी आगे आप देखते रहिए। इसी तरह महिलाओं के बारे में पत्रकार पूछ रहे हैं तो कोई कह रहा है वो महिलाओं में भी देखा जाएगा, घर की मुखिया है लेकिन हमने वादा किया है, देखेंगे कि कोई जिसको जरूरत है उसको देंगे। तो आप गरीब अमीर कैसे ढूंढेंगे? वही भ्रष्टाचार करेंगे। तो कुल मिलाकर के कोशिश है, वादा करते हैं, भूल जाते हैं और सरकार में आने के लिए झूठ बोलते हैं जिसका कोई इलाज नहीं है। जनता इलाज है, जनता देख रही है, चाहे केजरीवाल हो चाहे वह कांग्रेस के लीडर हो, सत्ता में आने के लिए आप कैसे झूठ बोलते हैं और बाद में कैसे आप पलट जाते हैं, ये जो आप कर रहे हैं। हालांकि सुप्रीम कोर्ट में यह केस गया हुआ है कि फ्री की रेवड़ियां कल्चर ये बंद होना चाहिए। लगता है 2024 के पहले सुप्रीम कोर्ट इस पर क्या निर्णय लेगा, संसद कोई कानून बनाता है, ये बंद हो पाते हैं कि नहीं। हालांकि बंद होना चाहिए। जरूरतमंद व्यक्ति को आप सामान दे दीजिए, जैसे कि केंद्र सरकार की योजना है कि जो पीडीएफ राशन कार्ड धारी हैं उनको आप गेहूं, चावल, दाल, पिछले दिनों तो तेल भी दिया गया, चीनी भी दी गई, दीजिए। लेकिन आप पैसा बांटेंगे और वो पैसा टैक्स पेयर का होगा तो क्या ये रिश्वत नहीं है? मैं हमेशा इस बात को कहता हूं कि जब चुनाव की घोषणा होती है तो चुनाव आयोग की तरफ से टीमें घूमती रहती हैं और यदि कोई नोट बांटता हुआ, कोई साड़ी बांटता हुआ, कोई गिफ्ट बांटता हुआ नेता पाया गया, तब उसकी तुरंत एफआईआर दर्ज की जाती है और कहते हैं साहब इसकी जो है चुनाव ये लड़ रहा है, इसका तो रद्द किया जाए।
तो वो रिश्वत है। ये रिश्वत नहीं है, आप मंच से खुला होकर घोषणा कर रहे हैं, हमारी सरकार आएगी तो तीन हजार ग्रेजुएट को देंगे, दो हजार डिप्लोमा को देंगे, महिलाओं को बस यात्रा फ्री करेंगे। अरे भाई ये भी तो रिश्वत है। चुनाव आयोग इस पर एक्शन क्यों नहीं लेता कि कोई भी पार्टी कोई भी घोषणा करेगी नहीं। विकास के काम गिनाइए कि हमारी सरकार आएगी तो हम इतने अस्पताल बनवाएंगे, हमारी सरकार आएगी तो हम इतने स्कूल बनवाएंगे, हमारी सरकार आएगी तो इतने हाईवेज बनवाएंगे। और नेशनल चुनाव है तो नेशनल की बात करिए कि हम कितने एयरपोर्ट बनाने वाले हैं, सेना को मजबूत कैसे करने वाले हैं, कितनी नौकरी देने वाले हैं। ये वादा जनता को करना चाहिए। लेकिन दुर्भाग्य से ना तो चुनाव आयोग इस पर संज्ञान लेता है, ना सुप्रीम कोर्ट इस पर संज्ञान लेता है, और बस पब्लिक ठगी जाती है। और ये नेता सत्ता में आते हैं, सत्ता की मलाई मारते हैं, अरबों करोड़ों रुपया इकट्ठा करते हैं और फिर गायब हो जाते हैं, पांच साल बाद फिर मिलेंगे कहकर। कर्नाटक में जो हुआ है, ये विपक्ष एकता दिखा रहा है, काय के लिए? क्योंकि Modi सरकार जिस योजना पर काम कर रही है कि ना खाएंगे ना खाने देंगे, इनको लगता है खाओ भी और खिलाओ भी। ये कब होगा? जब एक ही विचारधारा के लोग जुड़ेंगे। ज्यादातर विपक्षी नेता जो हाथ पकड़कर फोटो खिंचवा रहे हैं, आप उसमें देखें कितने ही ऐसे हैं जिनके ऊपर ईडी का केस चल रहा है, सीबीआई का केस चल रहा है। क्या केस है? भ्रष्टाचार के। सब भ्रष्टाचारी एक हो जाओ, Modi को ना आने दो 2024 में। तो देश की जनता को समझना होगा कि ये जो एकता दिखा रहे हैं, ये मुद्दा इनका क्या है? क्या राष्ट्रहित मुद्दा है? क्या युवाओं को रोजगार देना इनका मुद्दा है? क्या देश की सेना को मजबूत करना इनका मुद्दा है? क्या देश की आर्थिक उन्नति करना इनका मुद्दा है? ना, कोई विचारधारा नहीं है, कोई विचारधारा नहीं है। कम्युनिस्ट, Congress, टीएमसी एक दूसरे को गाली देते थे, सब एकजुट हो गए Modi के भय से। Modi क्या कर रहे हैं? Modi का कोई ना परिवार, Modi के ना रिश्तेदार कहीं इंडस्ट्री में है। किसके लिए? वो देश के लिए कर रहे हैं। और इसीलिए राष्ट्रभक्तों से जो 2024 में चुनाव होगा वो राष्ट्र राष्ट्रभक्त वर्सेस राष्ट्र के द्रोहियों के बीच है। ये देश को समझना होगा। अब ये द्रोही कौन है? सब तो नहीं है, कोई लोग हैं इस विपक्ष में, गुट में कोई लोग हैं जो देश के विरोध में काम करते हैं, देश के विरुद्ध बयानबाजी करते हैं, देश को नुकसान पहुंचाने वाले कृत्य करते हैं, जो भ्रष्टाचार करते हैं, जो लूट खसूट करते हैं, उनसे देश को सतर्क होना पड़ेगा और वोट की ताकत से उनको निकालकर बाहर करना होगा, वरना ये देश कई सौ साल पीछे जा सकता है और दुनिया की बड़ी-बड़ी शक्तियां इस देश पर दोबारा से आर्थिक रूप से कब्जा करने के लिए तैयार बैठी है। तो हमारे बच्चों के भविष्य के लिए हमको चेतन रहना होगा और ऐसे लोगों के छल को समझना होगा। आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वंदे मातरम।